दोस्तों आज की इस वीडियो में हम टू व्हीलर्स या फिर फोर व्हीलर्स व्हीकल्स की सर्विस वर्कशॉप एजेंसी की अकाउंटिंग को Tally Prime सॉफ्टवेयर में कैसे मेंटेन करते हैं ये आज प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो दोस्तों जब किसी भी वर्कशॉप में उसकी फोर व्हीकल्स की या फिर टू व्हीलर व्हीकल्स की सर्विस की जाती है तो जब हमें Tally Prime सॉफ्टवेयर में से कस्टमर को इनवॉइस देना होता है तो उसका रिकॉर्ड हम प्रॉपरली किस प्रकार मेंटेन करेंगे, जैसे कि उस इनवॉइस के प्रिंट में जॉब कार्ड का नंबर भी साथ में शो हो, व्हीकल का नंबर भी आए, व्हीकल का कलर भी, व्हीकल का इंजन नंबर भी, व्हीकल का चेसी नंबर भी, number of cylinder, engine type, यानी कि जो पूरी इंफॉर्मेशन उस व्हीकल से संबंधित सारी उस इनवॉइस में प्रिंट हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में ये सारी बातें हम प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, आपकी भी जॉब किसी वर्कशॉप सर्विस एजेंसी में लगने वाली है, तो आज की वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट जरूर देखना, क्योंकि ये वीडियो नए अकाउंटेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना। अगर आपने चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए इसी टाइप की प्रैक्टिकल वीडियो और भी लाते रहेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों आज का जो वीडियो हमारा रहने वाला है वो वर्कशॉप में सर्विस से रिलेटेड रहने वाला है। तो दोस्तों वर्कशॉप में दो टाइप की अकाउंटिंग यानी कि इनवॉइसिंग दी जाती है कस्टमर को। एक वर्कशॉप ऐसा होता है जहां पर ओनली सर्विस की जाती है फोर व्हीलर्स की या फिर टू व्हीलर व्हीकल्स की। अगर ओनली सर्विस की जाती है तो यानी कि आपसे केवल उस एजेंसी कंपनी के अंदर सर्विस का पैसा ही लिया जाता है, लेबर का पैसा ही लिया जाता है। उसमें जो भी स्पेयर पार्ट्स लगता है वो आपको आउट ऑफ मार्केट से परचेज करना पड़ता है। और एक ऐसा वर्कशॉप भी होता है जहां पर स्पेयर पार्ट्स भी आपको वहीं प्रोवाइड करवा दिया जाता है और आपको सर्विस भी दी जाती है, यानी कि लेबर भी आपसे ले ली जाती है। तो हम दोनों टाइप की एजेंसियों की वर्किंग को सीखेंगे। तो दोस्तों अगर हम किसी को कस्टमर को इनवॉइस हम देना हो टैली सॉफ्टवेयर में से, तो सबसे पहले हम वाउचर पर जाएंगे और वाउचर पे जाने के बाद हम सेल वाउचर पे जाएंगे, क्योंकि अगर हम कोई गुड सेल कर रहे हैं तो भी हमें सेल वाउचर की जरूरत पड़ेगी, अगर हम सर्विस प्रोवाइड करवा रहे हैं तो भी हमें सेल वाउचर की ही जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों सबसे पहले बात आती है यहाँ पर पार्टी के अकाउंट नेम की। तो दोस्तों आपको पार्टी का अकाउंट नेम स्पेशल आपको तभी क्रिएट करने की जरूरत पड़ेगी अगर आपका वो रेगुलर कस्टमर हो, या फिर जो कस्टमर है उसकी पेमेंट आपके पास बाय चेक, एनईएफटी, आरटीजीएस या किसी भी यूपीआई के थ्रू आई हो, तो आप उसका लेजर क्रिएट कर सकते हो। अदरवाइज आप यहाँ पर कैश को सिलेक्ट करोगे, क्योंकि ऐसे तो आपके पास बहुत सारे कस्टमर आएंगे, तो इसमें अगर आप लेजर क्रिएट करते रहोगे तो बहुत सारे लेजर आपके क्रिएट हो जाएंगे। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आपके पास कोई कैश कस्टमर ही आता है, सामान भी उसने कैश में परचेज किया है और जो सर्विस का चार्ज बना है वो भी कैश में पे किया है, तो ऐसी स्थिति में आप कैश को सिलेक्ट करोगे। तो जैसे हम कैश को सिलेक्ट करेंगे तो जो कस्टमर है उस कस्टमर का नाम आप प्रॉपरली यहाँ पर दे सकते हैं पार्टी डिटेल्स के अंदर।
तो अब इसके अंदर जो यहाँ पर बिल टू का जो नाम आ रहा है, अब यहाँ पर बिल टू को हम यहाँ से करेंगे, उस कस्टमर का नाम है जो टाइप कर देंगे। अब मान लीजिए हमारे पास कोई कस्टमर है मुकेश कुमार के नाम से, तो हमने मुकेश कुमार के नाम से न्यू पार्टी का लेजर क्रिएट कर दिया। और उसके बाद में एड्रेस भी हम यहाँ पर टाइप कर देंगे। अब जो भी एड्रेस है, अब मान लीजिए हमारा श्री गंगानगर, जो भी इंफॉर्मेशन है हमारी अनरजिस्टर्ड है और प्लेस ऑफ सप्लाई राजस्थान में है। अब जो हमारे पास कस्टमर है, अब उस कस्टमर ने अपनी बाइक को सर्विस हमारी कंपनी से करवाया है, तो हमारे से कुछ स्पेयर पार्ट्स भी परचेज किए और सर्विस भी लिए। तो दोस्तों अगर आपकी कंपनी स्पेयर पार्ट्स रखती है तो सबसे पहले आप सभी स्पेयर पार्ट्स की जो स्टॉक आइटम है उनको क्रिएट करना पड़ेगा आपके Tally Prime सॉफ्टवेयर में। तो दोस्तों मैंने फॉर एग्जांपल यहाँ पे तीन स्टॉक आइटमें ली हुई है, जैसे कि ऑयल वन लीटर है, ऑयल टू लीटर है, एक ऑयल फाइव लीटर है। तो इस स्थिति में अगर आपके पास कोई फिल्टर्स है या और आपके पास जो भी पार्ट्स रहते हैं, मिरर वगैरह रहते हैं, लॉक वगैरह रहते हैं, टायर ट्यूब्स जो भी आप रखते हो, तो सभी की स्टॉक आइटम आपको क्रिएट करनी पड़ेगी। तो मैंने फॉर एग्जांपल अब मान लीजिए हमारे पास बाइक सर्विस हुई है, ऑयल एक लीटर हमने कस्टमर को दिया है, क्वांटिटी एक पीस हमने दी है। अब जो रेट है तीन सौ पचास रुपये, और उसके बाद में हमने यहाँ पर लेज़र क्रिएट किया हुआ है यहाँ पर सेल का भी, ऑयल सेल, जीएसटी टैक्स का, टैक्सेबल का, और यहाँ पर अंडर में इसको रखेंगे सेल टैक्सेबल को। और उसके बाद में अब इसी कस्टमर को हमने सर्विस भी दी है, यानी कि लेबर भी चार्ज लगाना है। तो लेबर चार्ज लगाने के लिए हमें स्टॉक आइटम के बाद में यहाँ पर आना पड़ेगा नीचे। अब उसके बाद में मैंने यहाँ पे दो लेजर बना रखे हैं, एक तो टू व्हीलर सर्विस के लिए और एक है फोर व्हीलर सर्विस के लिए। अगर आपकी कंपनी दोनों टाइप के व्हीकल्स को सर्विस करती है तो, तो अब जो मैंने लेजर बनाया है टू व्हीलर सर्विस, तो आपको मैं लेजर दिखा देता हूँ कैसे बनाया है। टू व्हीलर लेजर सर्विस का मैंने यहाँ पर नाम दिया है, अंडर ग्रुप इसमें मैंने रखा हुआ है डायरेक्ट इनकम को। उसके बाद में इस पर जीएसटी को भी एप्लीकेबल किया हुआ है, जीएसटी की डिटेल भी यहाँ पर मैंने प्रोवाइड कराई हुई है। डिस्क्रिप्शन में मैंने यहाँ पर सर्विस लिखा है, उसके बाद में सर्विस का एचएसएन कोड आ गया। तो दोस्तों ये जो एचएसएन कोड है ये मैंने एक बार टेम्परेरी डाला है, और उसके बाद में यहाँ पर जो सेल टैक्सेबल रहेगी और उसके बाद में जो टैक्स रेट है एटीन परसेंट का है। एंटर प्रेस करेंगे और उसके बाद में टाइप ऑफ सप्लाई है, इसमें आपको यहाँ पर सर्विस रखना है, इसको गुड्स नहीं करना। एंटर प्रेस करके मैंने सेव कर दिया। अब उसके हमने 150 यानी कि डेढ़ सौ रुपये सर्विस भी चार्ज करी है, तो हम एक सौ पचास रुपये यहाँ पे सर्विस चार्ज भी लगाएंगे, तो ये भी हमारा सेल टैक्सेबल है। और अब यहाँ पर हम टैक्स लगाएंगे सी जी एस टी टैक्स, तो सी जी एस टी टैक्स भी हमने चार्ज किया है और S G S T tax भी हमने लगाया है। तो दोस्तों अब ये जो टैक्स हमारा लगा है इस पे वो टोटल इन दोनों जो गुड्स की वैल्यू है और जो सर्विस की वैल्यू है इन दोनों पे चार्ज किया है। अब यानी कि अगर बात करें कि 350 और 150 टोटल 500 रुपये हो गए, तो 500 रुपये पे 18% के हिसाब से ये 90 रुपये का टैक्स लग गया, पैंतालीस पैंतालीस रुपये का। तो ये टोटल इनवॉइस की जो वैल्यू है वो 590 रुपये की बनेगी। उसके बाद में जैसे हम इंटरप्रेस करेंगे तो अब उसके बाद में ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें डालनी पड़ेगी। ये जॉब कार्ड से संबंधित, व्हीकल से संबंधित जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे से मांगी जा रही है। अब जैसे जॉब का कार्ड नंबर वगैरह हो गया तो जॉब कार्ड नंबर हम यहाँ पे डालेंगे। अब व्हीकल का नंबर यहाँ पर लिखेंगे, अब व्हीकल नंबर जो भी रहेगा। और उसके बाद में ऑर्डर अदर रेफरेंस में, अब अदर रेफरेंस में मान लीजिए आपके किसी इंजीनियर ने कोई सर्विस करी है तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं बी सर्विस बाई अजय कुमार। उसके बाद में व्हीकल का कलर जैसे हमने दे दिया यहाँ पे रेड वाइट। उसके बाद में व्हीकल का इंजन नंबर। अब ये सारा कुछ आपको जो व्हीकल की जो बुकलेट होती है उसमें आपको मिल जाएगा, जैसे नंबर भी आपको उस व्हीकल की बुकलेट में मिल जाएगा। उसके बाद में नंबर ऑफ सिलेंडर भी एक, एक सिलेंडर है, दो सिलेंडर है, थ्री सिलेंडर है। अब मान लीजिए हमारे पास एक सिलेंडर तो हमने एक सिलेंडर लिखा, इंजन टाइप हमने लिख दिया अभी 150 सीसी का इंजन है। और उसके बाद में यहाँ पर हम अदर इन्फॉर्मेशन में जो नरेशन में जो डिटेल लिखनी है वो भी हम लिख सकते हैं। अब मान लीजिए इस कस्टमर ने हमारे से पांचवी सर्विस करवाई है तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं फिफ्थ सर्विस डन। तो इस टाइप से हम उस व्हीकल की सारी इंफॉर्मेशन यहाँ लिख सकते हैं। अब जैसे हम इस इनवॉइस को सेव करेंगे और कस्टमर को जब इसका इनवॉइस हमें देंगे तो हम वापस इस इनवॉइस पर आ जाएंगे और एल्ट पी के साथ हम इनवॉइस पर जाएंगे, प्रीव्यू देखेंगे, एल्ट जेड के साथ हम जूम कर लेंगे। तो ऐसी स्थिति में अब हमारे पास ऑटोमोबाइल एजेंसी हमारी कंपनी का नाम आ ही गया, उसके बाद में इनवॉइस का नंबर यहाँ पर आ जाएगा, डेट यहाँ पर आ जाएगी, जॉब कार्ड का नंबर आ जाएगा, उसके बाद में व्हीकल का नंबर भी आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, सारा ही रेफरेंस आ जाएगा, व्हीकल का कलर वगैरह, इंजन नंबर, व्हीकल का चेसी नंबर, सिलेंडर और व्हीकल के इंजन टाइप का नेम। तो यानी कि ये सारी इन्फॉर्मेशन बाद में, और उसके बाद में सारी आपको ऑयल लीटर आ गया, 1 लीटर्स की जो स्टॉक आइटम हमने सेल करी है साथ में उस एच एस एन कोड भी आ गया, और 18% है, एक पीस है 350 रुपये की और 150 रुपये सर्विस चार्ज। तो इस तरीके से जो टोटल वैल्यू बनी है 590 रुपये की। तो ये इस तरीके से इनवॉइस आ जाएगा। जो भी इंफॉर्मेशन हमने इसके अंदर तो वो सारी की सारी आपको इस इनवॉइस में भी देखने को मिलेगी। तो इसलिए हम इस टीडीएल फाइल का हम यूज़ करते हैं ताकि हमारा जो भी रिकॉर्ड रहेगा वो इस इनवॉइस के साथ में प्रिंट होके आए। तो दोस्तों इसी तरीके से हम फोर व्हीलर्स की भी जो सर्विस होती है उसी टाइप का सेम इनवॉइस का जो जरिया है बनाने का टैली सॉफ्टवेयर में इसी तरीके का, बस फर्क यहाँ पर आ जाएगा। अब अगर यहाँ पे सर्विस आपने फोर व्हीलर्स की करी है तो टू व्हीलर्स की जगह आपको फोर व्हीलर सर्विस सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप एक कॉमन लेजर बना के रखते हो ओनली सर्विस का तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैंने कंपनी की फैसिलिटी के लिए अकाउंटिंग को और ज़्यादा थोड़ा सा ईजी बनाने के लिए टू व्हीलर सर्विस और फोर व्हीलर सर्विस को अलग अलग लेजर में डिवाइड किया हुआ है, ताकि हमें प्रॉपरली पता चलता रहे भी हमने टू व्हीलर सर्विस से इतनी हमारी इनकम हुई है और फोर व्हीलर की सर्विस से, व्हीकल की सर्विस से इतनी इनकम हुई है। तो इस तरीके से प्रॉपरली हम इनवॉइस जनरेट कर सकते हैं Tally Prime सॉफ्टवेयर में व्हीकल के पूरे डिटेल के साथ। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना। वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके भी जरूर बताना। तो दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।